हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल? I hope कि आप लोग बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अच्छे होंगे। दोस्तों आज एक नया टॉपिक लेके आया हूँ आप लोगों के लिए। टॉपिक ये है कि देखिए, नए ड्राइवर आते हैं, उनको बुकिंग कहाँ जाना चाहिए, कहाँ नहीं जाना चाहिए, कहाँ से आप लोगों को बुकिंग अच्छी तरीके से मिलता है। तो चलिए दोस्तों, इस विषय पर आज चर्चा करते हैं। अगर आप लोग से अनुरोध है कि आप लोग चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना और दोस्तों के साथ शेयर कर देना दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को देरी न करते हुए आप लोगों को बताते हैं आगे का टॉपिक। तो दोस्तों देखिए, ओला उबर या टैक्सी लाइन या अपना ट्रेवल्स या जो भी कहे, वो लाइन में होता क्या है दोस्तों कि हम लोग आ तो जाते हैं, जॉब छोड़ देते हैं, जब जॉब छूट गई या जो भी छूट गई, तो इस रिलेशन, इससे रिलेटेड क्वेरी है हमारा आज। तो जब हम छोड़ के चले आते हैं और हम नए रहते हैं, हम बिजनेस कैसे करें, हम जो कहाँ जाए, कहाँ बुकिंग अच्छी मिलेगी, कहाँ नहीं मिलेगी। कुछ ऐसा मेरे साथ भी हुआ था शुरू शुरू में। तो दोस्तों देखो, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना यार बातों में, और बहुत सारे टॉपिक पर आज वीडियो बनने वाली है। तो दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि देखो, कुछ ऐसे इलाका है दिन में काम करने के लिए, मोस्टली तो हर इलाका सही होता है काम करने के लिए, और कुछ इलाका गड़बड़ भी होता है जहाँ लूटपाट भी होती है, मार झपट भी होती है, इस तरीके का होता है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ। देखिए देखो आप लोग कहाँ कहाँ से हो, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताना जरूर कि मैं इस इलाके से हूँ, यहाँ पे ड्यूटी अच्छी मिलती है नहीं मिलती है। दूसरी चीज़ कि देखिए, सबसे बड़ा अच्छा इलाका है कनाट पैलेस। देखिए मॉर्निंग का मैं शेड्यूल बताता हूँ, मॉर्निंग का शेड्यूल में क्या होता है। देखिए मॉर्निंग ऐसा एरिया है जैसे दिल्ली में है, दिल्ली में पीतमपुरा एरिया है, रोहिणी हो गया, शालीमार बाग हो गया, राजौरी गार्डन हो गया, पंजाबी बाग हो गया, और अपना द्वारका हो गया, सेक्टर पाँच, सात, दस, तेरह जो भी है। उत्तम नगर गलती से मत जाओ, उत्तम नगर की बैंड बजी रहती है हमेशा। और आपको बता दूं, नॉर्थ दिल्ली में हो गया, मुखर्जी नगर हो गया, ये सब प्राइम लोकेशन दोस्तों। यहाँ पे आप जाओगे तुरंत ड्यूटी बजेगी और तुरंत ड्यूटी मिलती है। और कुछ ऐसा एरिया है जैसे कि जहांगीरपुरी, मंगोलपुरी, सुल्तानपुरी, इस सब इलाके में जाना अपने रिस्क फैक्टर होता है। देखिए वैसे तो जाना चाहिए, काम है, देखो दिन में तो इतना दिक्कत नहीं होती है, रात वाले मामले में दोस्तों क्या होता है, कस्टमर को कहेंगे घर तक आओ, रात में होता क्या है कि वहाँ पे लोग दारू पी रहे होते हैं, कई सारे मैंने देखा बहुत सारे कंजेस्टेड एरिया में आप फंस जाते हैं। तो प्लीज़ आप लोग अगर नए भाई हो तो इस, इस एरिया को कई बार होता है कि इग्नोर करें और प्राइम लोकेशन पे आप लोग ड्यूटी कीजिए। उससे क्या होगा, आपकी गाड़ी भी बची रहेगी, ज़्यादा गली में भी नहीं जाएंगे और आपका काम भी अच्छा हो जाएगा दोस्तों। जैसे देखो मैंने उस दिन क्या हुआ था, मैं फंसा था मेरठ में। मेरठ तो वैसे मैं कई बार जाता रहता हूँ, लेकिन मेरठ में क्या हुआ कि मेरठ में जाने के बाद वहाँ पे कुछ एरिया है जैसे कि लिसारी गेट, तो उससे जो लेफ्ट में आप जाएंगे यहाँ से दिल्ली से, तो लिसारी गेट आता है लेफ्ट में। लेफ्ट से आगे जाएंगे तो हापुड़ अड्डा का गोल चक्कर आता है, उससे लेफ्ट जो है वहाँ पे इतना कंजेस्टेड है, मोंडम एरिया है थोड़ा सा, बहुत ही ज़्यादा कंजेस्टेड है। आप समझ लीजिए कि वहाँ से निकलना बड़ा भारी पड़ेगा आपके लिए। और वहाँ यूपी का थोड़ा सा प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ पे पब्लिक समझती नहीं है बात को, कोई गाड़ी जा रहा है या कुछ भी जा रहा है तो कोई समझने के लिए राजी नहीं होता दोस्तों। तो इस चीज़ को थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखिए, कहीं भी अगर बाहर ट्रैवल आउट स्टेशन निकलते हैं तो, तो हम लोग क्या करते हैं, जैसे कि अब जैसे मेरठ के लिए बुकिंग लेने जाते हैं, मेरठ की बुकिंग पे जाते हैं, मेरठ चले गए हम लोग आउट स्टेशन, जिसको बोलते हैं आउट स्टेशन मतलब इंटरसिटी राइड। तो दोस्तों जब हम जाते हैं तो मेरठ में जहाँ तक मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है मेरठ के साइड में, अपना शास्त्री नगर, हापुड़ अड्डा, मेरठ कैंट और कंकर खेरा, ये सब इलाके में इतनी दिक्कत नहीं होती है। यहाँ से आपको इजीली दिल्ली के लिए तुरंत बुकिंग मिल जाएगी, नोएडा हो, दिल्ली हो, कहीं भी एयरपोर्ट हो, ऐसा हो गया। जैसे सोनीपत हो गया, तो सोनीपत में सेक्टर अड़तीस तक तो आपका इजीली दिल्ली का बुकिंग फटाफट मिल जाएगा आप लोगों को। और इधर अपना गुड़गांव सेक्टर तेईस, मतलब तेईस, सिक्सटी एट सेवेंटी, सेवेंटी तक का जो सेक्टर है, इस एरिया में आपको इजीली तरीके से मिल जाएगा। अठारह, तेईस हो गया, तैंतालीस हो गया, एमजी रोड हो गया, DLF cyber city, cyber park, ये सब इलाका जो है आप लोगों को इजीली तरीके से दिल्ली के तुरंत बैक टू बैक ड्यूटी मिलती रहती है। द्वारका हो गया अपना, जनकपुरी हो गया, विकासपुरी हो गया, ख्याला गांव में जाने लायक नहीं है क्योंकि वहाँ पे भी बहुत कंजेस्टेड एरिया है, बहुत दिक्कत होती है। उसके बाद अपना आ, क्या कहते हैं, कनाट पैलेस में आप सुबह सुबह जा नहीं सकते क्योंकि आप सुबह ड्यूटी लेकर जाएंगे तो फिर आपको वहाँ से तो करोल बाग जाओ या तो पंजाब पहाड़गंज जाओ, ये चीज़ होता है। क्योंकि वहाँ पे आप आ, कुछ एक इंडस्ट्री एरिया में भी जाने में रिस्क फैक्टर होता है कि आप जाएंगे वहाँ से खाली गाड़ी लेके आपको आना पड़ेगा दूसरी तरफ, क्योंकि इंडस्ट्री एरिया में जाने के लिए होता है और आने के लिए नहीं होता है वहाँ से सवारी। और जैसे मैंने आपको बताया ना, उत्तम उत्तम नगर में भी बहुत कंजेस्टेड है। उत्तम नगर तो आप किसी भी टैक्सी वाले से राय लेंगे भाई तो वो साफ मना कर देगा कि उत्तम नगर नहीं जाना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, आज मैंने आपको ये सारी चीज़ बताई, और अगर मेरे से कोई चीज़ छूट गई है, आपको लगता है कि ये चीज़ अच्छा जगह है, तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। हाँ, नोएडा, नोएडा के रूट छूट गया, सॉरी, इसलिए नोएडा में भी आप देखो सेक्टर अठारह डीएलएफ मॉल हो गया, छिहत्तर हो गया, सौ हो गया सेक्टर, बाजीतपुर हो गया, एक सौ चौंतीस हो गया, जेपी हॉस्पिटल की तरफ हो गया, अपना बासठ हो गया, ये सब प्राइम लोकेशन, इस सब पे इतनी दिक्कत नहीं आती है बुकिंग की। लेकिन और लोकेशन के ना तो भाई मैं गया हूँ और ना जाना चाहता हूँ, अपने इसी में दाल रोटी चल रहा है, बहुत बढ़िया है। तो दोस्तों आप लोग ये ये नोट जरूर कीजिए, दिमाग में बैठाइए अगर काम करना है तो। और सब लोग से निवेदन है कि अगर आप लोगों को कोई इसमें टॉपिक पे छूट गया है, जैसे मैंने अभी छूट गया, नोएडा छूट गया था, तो आप लोग ज़रूर बताइए। गाजियाबाद में भी ठीक है इलाका है, गाजियाबाद राजनगर हो गया अपना, और राजनगर एक्सटेंशन, पटेल नगर, फिर लोनी और बागपत जाने लायक नहीं, क्योंकि वहाँ से आपको ड्यूटी बहुत कम चांसेस होता है मिलने का। लोनी जो लास्ट होता है ना बागपत की तरफ, उधर भी बहुत कम चांसेस मिलता है बुकिंग मिलने का। अब चले तो जाएंगे लेकिन नहीं मिल पाता जल्दी। करावल नगर हो गया, इस सब में भी मिल जाता, कंजेस्टेड बहुत है। मौजपुर, बाबरपुर, इस सब में भी थोड़ा सा कंजेस्टेड है, लेकिन मिल जाती है, लेकिन रिस्क फैक्टर ज़्यादा है इस इलाके में, क्योंकि ये थोड़ा सा दूसरे टाइप का इलाका है। आप समझ सकते हैं कि मैं बता दिया आप लोगों को दूसरे टाइप का मतलब क्या होता है। तो अपने आप को जान के खतरे में न डालें और आप लोग तरीके से काम करें। और चलिए दोस्तों, ये वीडियो ब्लॉग लॉन्ग ना करते हुए आप लोग को मैंने सारी जानकारी दी, प्राइम लोकेशन कहाँ कहाँ क्या कैसे कैसे है। और जैसे आप लोग आउट स्टेशन कोई राइड करते हैं तो आउट स्टेशन राइड के लिए अगर आपको रात में कहीं रुकना हो तो सबसे बड़ी बात है <coughs> आपको पेट्रोल पंप होता है। जैसे कि कोई भी ड्राइवर भाई रात को कहीं भी रुकना चाहता है, फंस गया कहीं दूर जाके, तो पेट्रोल पंप पे रुको। पेट्रोल पंप पे ऑलरेडी रात भर गाड़ी चलती रहती है, आना जाना लगा रहता है। या तो ISBT हो, जैसे कि इंटर स्टेट बस अड्डा होता है कहीं भी, जैसे देहरादून हो गया, पंजाब हो, चंडीगढ़ हो गया, अम्बाला हो गया, पंजाब हो गया, कहीं भी आप जाओ तो इस तरीके से ये हो गया। उसके बाद आ, दूसरा, या तो आप पचास साठ रुपए की पार्किंग ले लो, बेस्ट है। देखो अपनी एक सेफ्टी भी बहुत जरूरी है भाई, रोड पर आप निकले हो, आपकी जरूरी अपने हाथ में है, सेफ्टी अपने हाथ में, दूसरा कुछ कोई कुछ नहीं करेगा। तो चलिए दोस्तों, जितना मेरे साथ होने वाला था कवर, मैंने जितना मुझे नॉलेज है मैं वो सारा चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ और आप लोग को मैं बता दिया। तो अगर आप वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक कर देना, और चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर देना। और आप लोगों ने इस AT VLOGS को प्यार दुलार देते हो, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू. और ऐसी मैं आपको नॉलेजेबल वीडियो लाता रहूँगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करते रहिए, देखते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, AT VLOGS देखते रहिए। चल, थैंक यू.